नमस्कार, Futures Express में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुमित और हफ्ते का आखिरी कारोबारी सत्र भारतीय बाजारों में जबरदस्त रफ्तार है और आज रफ्तार जो है वो पूरी तरह से I T के नाम आपको दिखाई पड़ेगी। जो एकाएक तेजी बाजार में आई है, इस तेजी के अंदर जो दारोमदार था उस समय टी सी एस प्लस बाकी I T कंपनियों का था और रिलायंस का था, लेकिन अब जो मार्केट को होल्ड कर रहा है वो है पूरी तरह से I T, जिसके दम पर मार्केट्स में एक अच्छी रफ्तार देखने को मिल रही है। कल के नंबर्स के बाद पूरी तरह से बाजार में जो एक दबदबा है वो I T space का है। पांच परसेंट की बढ़िया तेजी I T index में देखने को मिल रही है, सत्रह सौ का सत्रह सौ अंकों का उछाल है और टी सी एस छह परसेंट के उछाल के साथ फिलहाल पंद्रह लाख करोड़ की कंपनी बन चुका है। एक बढ़िया तेजी यहां पर देखने को मिल रही है और इस तेजी के बाद ये देश की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी तो ऑलरेडी था, लेकिन अब पंद्रह लाख करोड़ की कंपनी पहुंचते हुए दिखाई पड़ रही है। इनफैक्ट पच्चीस अगस्त सन दो हज़ार चौबीस को टी सी एस की लिस्टिंग के बीस साल भी पूरे हो जाएंगे, लेकिन उससे ठीक पहले करीब करीब टी सी एस दो सौ पच्चीस अंक ऊपर और एक शानदार तेजी के साथ पौने छह परसेंट ऊपर कामकाज कर रहा है। और सेंसेक्स भी ऊपर तेजी में ट्रेड करता हुआ, nifty बैंक की तरफ से भी स्लाइटली आज आप कह लिए सपोर्ट है, बहुत ज्यादा नहीं लेकिन हाँ आधा परसेंट के आसपास कंट्रीब्यूशन वहां से भी आ रहा है। Mid cap index, small cap index में फ्लैट कामकाज है। Mid cap index flat to positive side पे ट्रेड करता हुआ और स्मॉल कैप इंडेक्स भी करीब करीब एक चौथाई फीसदी के आसपास की बढ़त दिखा रहा है, लेकिन फ्रंट लाइन इंडेक्स में खरीदारी और खरीदारी सिर्फ I T के दम पे ही आपको दिखाई पड़ेगी। बारह सौ शेयर तेजी में है और करीब करीब ग्यारह सौ पचहत्तर शेयरों में बिकवाली है। ऑलमोस्ट आज फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो आपको दिखाई पड़ेगा एन एस ई के एडवांस डिक्लाइन के स्टैट में। और अगर आप सेक्टर वाइज भी देखेंगे आज की कंट्रीब्यूशन में, तो पूरी तरह से आज आपको कंट्रीब्यूशन दिखाई पड़ेगा I T का। साढ़े चार परसेंट सिंगल हैंडेडली एक इंडेक्स चल रहा है और financial flat to positive, bank flat to positive, I T, C P S E flat to positive, oil and gas flat to positive. दबाव की तरफ से मेटल है, एफ एम सी जी है, रियल्टी एक परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है और फार्मा करीब एक चौथाई फीसदी नीचे है। लेकिन आप सारे इंडिसीज में अकेला I T देखेंगे जो कि पौने पाँच परसेंट ऊपर ट्रेड करता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। एक बार ही आज हम बातचीत करेंगे शिवांगी सरदा मैम से, हमारे साथ मौजूद है मोतीलाल ओसवाल सिक्योरिटी से, उनसे हम चर्चा करेंगे इंडिविजुअल stocks के ऊपर भी, साथ ही साथ चर्चा करेंगे कुछ मार्केट्स के मूवमेंट को लेकर भी और nifty बैंक nifty पर भी एक सस्ता ऑप्शन आइडेंटिफाई करवाएंगे। लेकिन आपके सामने आज इंडेक्स के कंट्रीब्यूटर करीब करीब एक सौ बयासी अंकों की तेजी है और उसमें से रफली नब्बे अंकों के आसपास का जो कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ तीन कंपनियों की तरफ से है, टी सी एस, इन्फोसिस और विप्रो, जिसमें टी सी एस पचास अंकों का कंट्रीब्यूशन अकेला दे रहा है, इन्फोसिस जिसके नेक्स्ट नंबर है सैंतीस अंकों का कंट्रीब्यूशन दे रहा है और विप्रो सोलह अंकों का कंट्रीब्यूशन है। एक्सिस बैंक बीस अंकों का कंट्रीब्यूशन। दबाव में कोटक है, I T C है, मारुति है, हिंडाल्को है, जो कि फ्लैट टू नेगेटिव साइड पर सो फार कंट्रीब्यूट करता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
शिवांगी मैम से बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार जरा कुछ ऑप्शंस के नंबर भी देख लेते हैं, किस तरह की सिचुएशंस ऑप्शंस पे देखने को मिल रही है। चौबीस पाँच सौ, चौबीस छः सौ, चौबीस सात सौ के आसपास राइटर्स हैं, स्पेशली चौबीस पाँच सौ जो कि इंट्राडे में nifty ने पार किया। तो चौबीस पाँच सौ, चौबीस आठ सौ, चौबीस तीन सौ के आसपास पुट राइटर्स भी आपको दिखाई पड़ेंगे। चौबीस पाँच सौ ऊपर कॉल राइटर्स में, चौबीस पाँच सौ पे पुट राइटर बेस भी है। इसके अलावा आप nifty बैंक लेकर आइए, क्योंकि nifty बैंक के केस में करीब बावन पाँच सौ, बावन सात सौ, तिरपन हज़ार के आसपास कॉल राइटर्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं। बावन पाँच सौ, बावन तीन सौ और बावन हज़ार के जोन्स में आपको पुट राइटिंग सो फार होते हुए दिखाई पड़ेगी। हीट मैप की situation fifty fifty kind of आप मान के चलिए, क्योंकि बियरिश ज़रूर है, लेकिन आप इसको थोड़ा सा सिक्सटी फोर्टी के रेशियो या फिफ्टी फाइव फोर्टी फाइव के रेशियो मान लीजिए। इक्कीस लॉन्ग है, करीब सैंतालीस शॉर्ट कवरिंग है, चौंतीस शॉर्ट है और रफली अस्सी शेयरों में अनवाइंडिंग आपको दिखाई पड़ेगी। कहाँ पर लॉन्ग, कहाँ पर शॉर्ट कवरिंग, ये भी एक बार देख लीजिए। जो मेजर लॉन्ग्स और शॉर्ट कवरिंग आज मार्केट में होते हुए दिखाई पड़ रही हैं, उसमें Mphasis, Persistent, Wipro, L T I M, Oracle, Coforge, T C S, Birlasoft, Infosys, H C L, दस के दस नाम I T space से आपको दिखाई पड़ेंगे। तो यही अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो लॉन्ग्स बन रहे हैं, जो शॉर्ट कवरिंग हो रही है, वो पूरी तरह से I T के हाथ में ही है। तो आज मेजरली सारे के सारे stocks I T की तरफ से हैं। अब कहाँ शॉर्ट बन रहे हैं और कहाँ पर अनवाइंडिंग है। ए बी बी में शॉर्ट्स बन रहे हैं, वोडाफोन आइडिया में शॉर्ट्स बन रहे हैं, Siemens, B H E L, capital good space में शॉर्टिंग हो रही है और अनवाइंडिंग है पी एस यू स्पेस में, आई ओ सी, पी एफ सी जहां पे दबाव है, मैक्स फाइनेंशियल, टी वी एस motor और इप्का लैब करीब करीब डेढ़ परसेंट से दो परसेंट बिकवाली यहां पर देखने को मिल रही है। अब बातचीत कर लेते हैं शिवांगी मैम से। शिवांगी मैम नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में। एक जबरदस्त रफ्तार आज बाजार में भी है और I T में भी है, कैसे रीड करो आप मार्केट्स को?
जी बिल्कुल, very good afternoon Sumit ji, thank you. तो हम देख रहे हैं कि आज जो है बिल्कुल I T stocks he drive कर रहे हैं nifty को, और nifty ने भी आज एक नए स्तर को छुआ है। ऑलमोस्ट हम चौबीस हज़ार छह सौ के लेवल्स पे आ चुके हैं। सो एक बहुत ही अच्छी रैली जो है I T stocks से लेड you know lead हुई है। तो बिल्कुल I T sector को फोकस में रखेंगे आज, पर nifty में जो है बाय ऑन डिक्लाइन की ही रणनीति अप्लाई करनी है हमें। Uh, कोई भी छोटे डिक्लाइंस में हम देख रहे हैं कि बहुत ही स्मार्ट रिकवरी देखने को मिल रही है। कल के सेशन में हम भी हमने देखा कि करेक्शन के बाद वापस जो है काफी स्विफ्टली मार्केट जो है बाउंस बैक करते हुए दिखा है। सो, काफी अच्छी बाइंग है। पुट कॉल रेशियो भी वन पॉइंट थ्री के आसपास है, जो कि इंडिकेट करे कि पुट राइटर्स अपना बेस बनाए हुए हैं मार्केट में। इंडिया विक्स भी काफी लोअर जोन्स पे है। तो कुल मिला के ये तेजी जो है twenty four thousand seven fifty और फिर पोजिशनली पच्चीस हजार तक के लिए हम देखेंगे इस स्विंग को प्ले आउट करते हुए। सपोर्ट के तौर पे twenty four thousand two hundred के लेवल को हम ध्यान रख सकते हैं as a trading stop loss. दूसरी ओर अगर हम बैंक nifty की बात करें तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि you know catch up rally है। थोड़ा अंडर परफॉर्म जरूर कर रहा है पिछले चार सेशन से, बट ओवरऑल ये इंडेक्स भी काफी पॉजिटिव लग रहा है। हैवी वेट सिलेक्टिव जो stocks है जैसे आई सी आई सी आई हो गया या एक्सिस हो गया, ये काफी स्ट्रेंथ बनाते हुए दिख रहे हैं और छोटे छोटे नामों में फेडरल बैंक जो है वो काफी पॉजिटिव लग रहा है। तो कुल मिला के यहाँ पे सिलेक्टिव बैंकिंग चल रहे हैं, इस वजह से थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस है, बट ओवरऑल यहाँ भी तेजी है। तो बाय ऑन डिक्लाइन की रणनीति अप्लाई करनी है। Fifty three fifty three thousand और फिर fifty three thousand two fifty के लेवल्स जो है वो देखने को मिलेंगे fifty two thousand one fifty के एक सपोर्ट के साथ।
तो बावन हजार एक सौ पचास का एक सपोर्ट लेके आप nifty बैंक बैंक और साथ साथ nifty दोनों में लॉन्ग जा सकते हैं, लेकिन nifty ज़्यादा बायस है कि ऑब्वियसली बात है वहाँ पे I T का पूरा सपोर्ट है। शिवांगी मैम, आज खरीदारी की राय किस तरफ है? आज उम्मीद है बिरला सॉफ्ट आपने पिकअप कर ही लिया होगा हर बार की तरह, मिड कैप I T से आपका फेवरेट, क्या करें अभी?
जी बिल्कुल, you know आज I T stocks में काफी मुश्किल हो रही है क्योंकि सारे ही stocks काफी uh, पसंद आ रहे हैं और चुनना बहुत मुश्किल है। ओ एफ एस एस हो या टेक एम हो, इन्फोसिस, टी सी एस, बीसॉफ्ट, कोफोर्ज, सारे ही stocks काफी पसंद आ रहे हैं। बट uh, यहाँ पे एक अगर चुनना हो इमीडिएटली तो टेक एम मेरे नजर पे है। uh, ये स्टॉक जो है uh, अपने एक uh, पिछले लगभग आठ दिनों के कंसोलिडेशन के बाद निकलते हुए नजर आ रहा है। वीकली बेसिस पे भी अगर हम पोजिशनली इसका चार्ट देखें तो काफी यहाँ पे बाइंग देखने को मिली है और एकाएक यहाँ पे अपवर्ड स्लोपिंग चैनल में कामकाज कर रहा है ये स्टॉक। तो यहाँ पे खरीदारी की सलाह है फिफ्टीन सिक्सटी फाइव के टारगेट्स के लिए और फोर्टीन सेवेंटी फाइव के एक स्टॉप के साथ। दूसरा पिक मेरा रहेगा I T C पे, कंजम्पशन में भी काफी फोकस है। F M C ji space in fact काफी एक अच्छा बज़ बना के रखे हैं और ये स्टॉक है जो जिसमें काफी लॉन्ग्स यहाँ पे बिल्टअप होते हुए दिख रहे हैं। आज थोड़ी सी नरमी है बट ओवरऑल स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है, तो यहाँ पे you know इस वीक के लिए हम अच्छी तरह से प्ले आउट करते हुए दिख सकते हैं। ये स्टॉक में खरीदारी करें फोर सेवेंटी फाइव के टारगेट्स के लिए और फोर फोर्टी फोर के एक स्टॉप के साथ। फाइनली uh, तीसरा पिक मेरा रहेगा you know axis bank पे। यहाँ पे हैवी वेट बैंकिंग स्टॉक जो है वो पूरी तरह लीड करते हुए दिख रहे हैं बैंक nifty को और ये एक ऐसा नाम है जो अपने प्रीवियस हर्डल जोन्स को भी काफी स्मूथली सरपास करते हुए दिख रहा है। आर एस आई यहाँ पे कुछ कह रहा है तो यहाँ पे जो है तेजी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक्सटेंड होते हुए। थर्टीन एट्टी के टारगेट्स के लिए खरीदारी करें तेरह सौ के एक स्टॉक के साथ।
जी, तो तीन नाम जिसमें से एक है एक्सिस बैंक, तेरह सौ अट्ठाईस के लेवल पे भी ये कामकाज कर रहा है, इसके ऊपर आप नजर रख सकते हैं। ढाई परसेंट के आसपास की बढ़त सो फार स्टॉक में देखने को मिले, तेरह सौ अस्सी के टारगेट्स के लिए तेरह सौ एक स्टॉप लॉस। दूसरा नाम जो आपको बताया गया वो है I T space से टेक महिंद्रा, जिसके ऊपर आप बेट कर सकते हैं और करीब करीब चा जो ये I T C करीब चार सौ पचहत्तर रुपये के टारगेट्स के लिए चार सौ चौवालीस का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करेंगे। और तीसरा नाम है टेक महिंद्रा का, जहाँ पर आप खरीदारी करके चल सकते हैं I T space से पंद्रह पैंसठ टारगेट्स के लिए चौदह पचहत्तर का स्टॉप लॉस। पिछले हफ्ते भी शिवांगी में हमने I T C दिया था, इस हफ्ते भी फॉर ऑब्वियसली कोलकाता रीजन तो है ही, लेकिन साथ ही साथ I T C में एक अच्छा मूव भी देखने को मिला चार सौ पचहत्तर के टारगेट्स के लिए। लेकिन आज जो एक बढ़िया तेजी I T space में आ रही है, उस तेजी का सारा का सारा दारोमदार है टी सी एस के ऊपर। बढ़िया नंबर्स के बाद टी सी एस के पहली तिमाही के नतीजे अच्छे रहे हैं और क्यू वन में आय, मुनाफा और मार्जिन अनुमान से बेहतर रहा है। कांस्टेंट करेंसी आय ग्रोथ भी बेहतर रही है। क्यू वन नतीजों पर कंपनी के सी एफ ओ समीर सेक्सरिया और सी एच आर ओ मिलिंद लक्कड़ से खास बातचीत की हर्षदा सावंत ने, आपको सुनवाते हैं।
टी सी एस के पहले तिमाही के नतीजे आ चुके हैं और मेरे साथ कंपनी के सी एफ ओ और सी एच आर ओ हैं। आप दोनों का ही स्वागत है। आ, मुझे याद है पिछली दफा जब आपसे मुलाकात हुई थी आ, हम उसी पॉइंट पर इंटरव्यू को समाप्त कर रहे थे कि क्या एफ वाई ट्वेंटी फाइव बेहतर रहेगा। क्यू वन में कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ जो दो परसेंट के ऊपर आई है, जो आपका नेट प्रॉफिट का आंकड़ा आया है और लार्जली जो आपके मार्जिन्स में दबाव एक्सपेक्टेड था लेकिन इतने क्रैक नहीं हुए हैं, क्या ये सही कहना होगा समीर कि शायद एफ वाई ट्वेंटी फाइव में बेहतरी का कुछ झलक है, कुछ ग्लिम्पसेस है कि शायद एक बेहतर साल हो?
Thank you Harshada. I think हमने जो क्यू फोर के एंड में कहा था कि we expect F Y twenty five to be better than F Y twenty four, हम हम uh, उस पर we'll still stick to it and we believe वो वैसे ही प्ले आउट होना चाहिए। ओवरऑल सेंटिमेंट्स जबकि ज़्यादा चेंज नहीं हुए हैं जो हम पिछले छः तिमाहियों से देखते आ रहे हैं, कस्टमर सेंटिमेंट सिमिलर है। uh, ये क्वार्टर का अगर हम देखें तो हमारे सारे ज्योग्राफीज सीक्वेंशियली, जो आपने बताया quarter on quarter positively grow किए हैं, which is a good sign, and सारे वर्टिकल्स एक्सेप्ट वन भी पॉजिटिव हुए सीक्वेंशियल ग्रोथ। हम एक्सपेक्ट करते हैं ये ट्रेजेक्टरी कंटिन्यू हो, but too early to call out in terms of more from a demand perspective. आपने जैसे मार्जिन्स का बताया, margins typically we take the जो वेज इंक्रीमेंट का इम्पैक्ट है हम पहली फर्स्ट क्वार्टर में ही ले लेते हैं एंड हमने एग्जैक्टली वैसे किया, one seventy basis points impact था and typically we claw back and move upwards, inch upwards. हम एक्सपेक्ट करते हैं कि uh, जैसे एफ वाई ट्वेंटी फोर में किया था, मार्जिन्स यहाँ से अपवर्ड होने चाहिए,
तो छब्बीस परसेंट और छब्बीस परसेंट प्लस की उम्मीद होनी चाहिए by the end of the year.
twenty four point seven से ऊपर जाने चाहिए।
ठीक है। आ, ये बताइए, जब आपने कहा कि सेंटिमेंट में सुधार नहीं है तो सुधार कहां पर आया है? क्या एग्जीक्यूशन बेहतर हुआ है या फिर जो डिस्क्रिशनरी स्पेंड्स कम हो रहे थे, नदारद थे, वो वापस लौटे हैं?
I think overall deal conversions जो है बेटर हुई है। ओवरऑल कस्टमर सेंटिमेंट्स दोनों में uh, थोड़ा थोड़ा होता है, बट uh, जो प्रोजेक्ट पॉजेज एंड कैंसलेशन है वो ट्रेंड जो है कंटिन्यू हो रही है, उसमें थोड़ा प्लस माइनस से सो हमारा जो इम्पैक्ट हो रहा था was more due to project being put on hold और कैंसलेशंस, जबकि जो रेवेन्यू नए डील से आ रहे थे वो नॉर्मली कन्वर्ट हो रहे थे।
ओके
तो I think balancing out हुआ है from this quarter perspective.
Milind, finally third लगातार क्वार्टर्स आपने कोई हायरिंग नहीं की थी, इनफैक्ट वहां पर गिरावट देखने को मिल रही थी, लेकिन इस क्वार्टर में पाँच हज़ार चार सौ एम्प्लॉइज को आपने ऑन बोर्ड किया है। Is this a sign of you know growth returning? क्या उसे वैसे पढ़ना चाहिए कि अब लोगों की जरूरत है? और
नहीं, ऐसा नहीं पढ़ना। मैं मैं हायरिंग जो होता है, ऐसा क्वार्टरली सोच के हम हायरिंग नहीं करते हैं। हम लोग ऐसा साल भर का सोच के करते हैं। मैंने पहले ही बताया कि हमने बहुत सारा हायरिंग लास्ट ईयर किया था, उसके बाद हमने यूज़ किया उनको सब्सिक्वेंट क्वार्टर्स में, उनको ट्रेन किया, डिप्लॉय किया in subsequent quarters, right? Similar situation is here. You know, I we have we have made a decision to basically hire. But campus hiring will continue, you know, like we did last year, it will continue like this even this year. You know, overall net headcount में कैसे changes आएंगे, it depends on many factors. So, you know, overall.
Budget से देश को है उम्मीदें हजार, बाजार को भी है बजट का इंतजार। ग्रोथ और रिफॉर्म की कितनी बढ़ेगी रफ्तार। बजट का तीन सौ साठ डिग्री एनालिसिस देखिए मेरे साथ C N B C Awaaz पे तेईस जुलाई का पूरे दिन।
आप देख रहे हैं Futures Express और मार्केट्स में रफ्तार बनी हुई है और रफ्तार साथ साथ I T में बनी हुई है। एक बढ़िया तेजी है, दो सौ अंकों की तेजी अब nifty में आ चुकी है और करीब करीब एक परसेंट का उछाल देखने को मिल रहा है। शिवांगी मैम, सस्ता ऑप्शन क्या आइडेंटिफाई किया आपने?
जी, सस्ता ऑप्शन I T space में से आइडेंटिफाई किया है। मेरी नजर है टी सी एस पे। स्टॉक में हम देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छी you know sentiments यहाँ पे बिल्ड होते हुए दिखी है रिजल्ट के बाद। आज स्टॉक करीबन छह परसेंट अप है। uh, इस सीरीज में अभी तक हमने देखा है कि you know करीबन पंद्रह परसेंट ओपन इंटरेस्ट एडिशन हुआ है और आज के भी सेशन में काफी अच्छी तरह से वॉल्यूम्स और ओपन इंटरेस्ट एडिशन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने परफेक्टली अपने पचास डेली एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लेके you know एक अच्छा रिवर्सल यहाँ पे दिखाया है। तो यहाँ पे खरीदारी की सलाह है इकतालीस पचास के कॉल ऑप्शन में हम you know इसको खरीदारी करें। करीबन पचहत्तर के आसपास इसको हम देखें, चौवालीस के एक स्टॉप लॉस और एक सौ तीस के टारगेट्स के लिए।
इकतालीस सौ पचास की कॉल अस्सी रुपए के आसपास टी सी एस की चल रही है, इसमें आप खरीदारी करके चल सकते हैं। शिवांगी मैम मान रहे हैं कि यहाँ से तेज़ी और शायद एक्सटेंड हो सकती है टी सी एस में। ऑलरेडी स्पॉट पे टी सी एस इकतालीस सौ साठ पहुँच ही गया है, डे हाई के आसपास है और यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं करीब एक सौ तीस के टारगेट्स के लिए और चौवालीस का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शिवांगी मैम, समय का अभाव था वरना आपसे और बात करते हैं, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया और हमसे चर्चा करने के लिए और ख़राब तबीयत में भी हमारे साथ कार्यक्रम का हिस्सा बनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैम। आगे बढ़ते हैं और cnbc awaaz की खबर पर मोहर लगी लग गई है। दूरसंचार विभाग ने सैटेलाइट स्पेक्ट्रम आवंटन की प्रक्रिया पर काम शुरू कर दिया है। ज़्यादा जानकारी के लिए के चलते हैं असीम के पास, असीम हमारे साथ मौजूद भी हैं। असीम, आपसे पिछले हफ्ते ही शायद बात हुई थी कि जब दूरसंचार विभाग ने सैटेलाइट स्पेक्ट्रम आवंटन की आपने खबर बताई थी और अब इसके ऊपर डिटेल आ भी चुकी है, क्या डिटेल है आपके पास?
अस्मित, पिछले हफ्ते हमने दर्शकों को बताया था कि सरकार सैटेलाइट स्पेक्ट्रम का आवंटन करने की तैयारी कर रही है और जल्दी टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई से इस पर सिफारिशें मांगेगी। जो हमें सूत्र बता रहे हैं कि कल दूरसंचार विभाग ने टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई को लेटर भेज दिया और कहा कि आप अपनी सिफारिशें दीजिए, बताइए कि क्या टेलीकॉम कंपनियों से सैटेलाइट स्पेक्ट्रम के लिए वन टाइम चार्ज लेना चाहिए या वह उनसे स्पेक्ट्रम यूज चार्ज उनसे कितना लेना चाहिए। तो टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई को निर्देश दें कि आप अगले साठ दिनों के अंदर अंदर आप हमें अपनी सिफारिशें दे दीजिए। टेलीकॉम रेगुलेटर अगले हफ्ते इस पर अपना कंसल्टेशन पेपर भी जारी कर देगा। सभी स्टेक होल्डर से चर्चा करने के बाद ट्राई अपनी सिफारिशें दूरसंचार विभाग को सौंपेगा। टेलीकॉम कंपनी पिछले दो साल से सैटेलाइट स्पेक्ट्रम का इंतजार कर रही कर रही है और जल्दी ही इस, इस सिफारिशों को मिलने के बाद टेलीकॉम कंपनियों को स्पेक्ट्रम का आवंटन किया जा सकता है और सर्विसेज की शुरुआत भी आप जल्दी होता हुआ देख सकते हैं। दो कंपनियों के पास इस वक्त सैटेलाइट स्पेक्ट्रम सर्विसेज देने के लिए लाइसेंस है, रिलायंस जियो के पास है और वनवेब के पास लाइसेंस है। एलन मस्क की कंपनी स्टारलिंक इसके लिए इंतजार कर रही है। तो जल्दी आप दो से तीन महीने के अंदर सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विसेज भारत में शुरू होती हुई देख सकते हैं।
हम्म तो जल्द ही ब्रॉडबैंड सर्विसेज दो से तीन महीने में आप शुरू होते हुए देख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया असीम ये तमाम डिटेल हमें बताने के लिए और हमसे इसके ऊपर चर्चा करने के लिए। अब शो को यहीं समेटने का समय आ गया, लेकिन जाने से पहले आज का स्टार टी सी एस आपकी स्क्रीन पर वापस आएगा और नए डे हाई पर टी सी एस अब कामकाज कर रहा है। इकतालीस सौ सत्तर आपकी स्क्रीन पर डेढ़ लाख नहीं सॉरी पंद्रह लाख करोड़ की मार्केट कैप पार करने के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी आपकी स्क्रीन पर सो फार कामकाज करते हुए दिखाई पड़ रही है। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के उस पार आशीष आपके साथ मौजूद रहेंगे शुक्रवार के दिन एक और खास पेशकश लेके छोटे से ब्रेक के उस तरफ। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।